तो आज हम बनाएंगे रसम पाउडर फ्राइड राइस तो चलिए से हम बनाना शुरू करते हैं तो इसके लिए मैंने पैन पे दो बड़ी चमच ओईल ले लिया है और 10 से 12 काजू ले लिया है हम इसे फ्राइ करके से निकाल लेंगे और आफ लेली ले लें 1 टेबल स्पून मस्टर सीट्स 1 टेबल स्पून चना दाल 1 टेबल स्पून उड़त दाल 15-20 कारी पत्ते और हम इसे थोड़ा से फ्राइ कर लेंगे और अब यह fry हो चुका है हम इसमें एक कटवा आलू डाल देंगे और इसे भी 2-3 मिनट्स के लिए fry कर लेंगे और अब 2-3 मिनट्स हो चुके हैं हम इसमें एक बारी कटवा प्यास डाल देंगे और इसे भी golden brown होने तक हम इसे fry कर लेंगे और अब यह फ्राइ हो चुका है हम इसमें half tablespoon नमक डालेंगे आप इसे अपने according डालें और अब हम ले लेंगे MTR रसम powder हम इसे करीब two tablespoon डालेंगे और इसे mix कर लेंगे और अब यह mix हो चुका है हम इसमें burn bowl पकावा राइस डाल देंगे और इसे अच्छे तरीके से mix कर लेंगे और इसे two minutes के लिए और fry होने देंगे और अब two minutes हो चुके हैं यह अच्छे से fry हो चुका है और अब हम इसे काजे से गानिश कर देंगे और अब हमारा रसम पॉडर फ्राइड रैस बिल्कुल तयार है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो से like and subscribe करें और अपनी family and friends में share करें